नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश शर्मा और आज मुखातिब हूं आपके साथ एक नई जानकारी के साथ। जैसा कि आप जानते हैं, मैं समय समय पर तमाम जानकारियां आपके पास लेकर आता रहता हूं। तो जी हाँ, पूरे देश में इस वक्त लॉकडाउन है, लेकिन लॉकडाउन है हमारी गतिविधियों के लिए ताकि हम घर से बाहर ना निकलें। तो आप अपने दिमाग को लॉकडाउन में नहीं डालें और बदस्तूर इसका इस्तेमाल करते रहें ताकि ये बखूबी काम करता रहे। तो जी हाँ, इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपको एक ऐसा प्रयोग करके दिखाएंगे। मेरे सामने इस वक्त जो है तुलसी का पौधा जो है मेरे सामने है, ओसिमम सेंटम, जो कि प्रायः पूरे भारतवर्ष में हर घर में पाया जाता है। तो आज हम आपको एक प्रयोग करके दिखाएंगे। ये मेरे हाथ में एक पानी का बाउल है और इस बाउल को जब मैं तुलसी के पत्ते के पास ले जाऊंगा तो मैं दिखाना चाहता हूं किस तरह से तुलसी का पत्ता पानी जो है इस पत्ते को अपनी ओर खींचेगा, अट्रैक्ट करेगा। और ये देखिएगा, मैं अपना हाथ नहीं हिलाऊंगा, पत्ता खुद जो है, ये देखिए, अब आप देखेंगे पत्ता खुद जो है बार बार पानी को छूने के लिए आतुर होगा और पानी में डूबेगा। हालांकि मैं अपना हाथ नहीं हिला रहा, पानी ज़रूर थोड़ा बहुत हिल रहा है लेकिन मेरा हाथ नहीं हिल रहा। और पत्ता जो है देखिए आप, खुद जो है पानी में डूबेगा, पत्ता पानी को छूता है और इसमें डूब जाता है। तो आप देखिए किस तरह से पत्ता बार बार पानी में डूब रहा है, छू रहा है, पौधा खुद जैसे खिंचा चला जा रहा है पानी में। आप इसे ध्यान से देखें और एक बार आप तसल्ली से इसे देखें और फिर इसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसके पीछे का विज्ञान। तो मैं फिर एक बार अच्छे तरह से आपको दिखाना चाहता हूं। तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से जब मैं पानी के बाउल को तुलसी के पत्ते के पास ले गया तो तुलसी का पत्ता खुद ब खुद जो है पानी में खींचा चला जाता है। और इस बात का सत्यापन करने के लिए हमने अन्य पौधों के साथ, अन्य पत्तों के साथ भी ऐसा किया, लेकिन हमें वो रिजल्ट नहीं मिले जो तुलसी के साथ मिले थे। अब सवाल उठता है कि ऐसा तुलसी के अंदर क्या है जो कि इस पानी को अपनी ओर आकर्षित करता है, खींचता है। अगर हम अंधविश्वास में चले जाएं, जैसा कि कई लोगों ने किया, मैंने देखा, तो हम इसे एक चमत्कार का नाम दे सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। लेकिन अगर हम इसे वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें तो ये बड़ा स्पष्ट है और मैं आपका इसके इसके पीछे का विज्ञान और इसका कारण भी बताना चाहूँगा।
कि क्या है इसके पीछे का कारण। देखिए, हमारे देश के अंदर, किसी भी देश में जो है पानी जो हम पीते हैं, पीने का पानी पीते हैं, उस पानी के अंदर जो फ्लोराइड होता है, फ्लोराइड क्या है? एक मिनरल है जो कि हवा से, पानी से और सॉरी हवा से, पौधों से, चट्टानों से और आपका मिट्टी से आदि से मिलकर के बनता है ये फ्लोराइड। और ये जो फ्लोराइड है, इसका कंसंट्रेशन जो है वो पेयजल के अंदर जो है 1.0 ppm to 1.5 ppm होना चाहिए। ये एक उचित अनुपात है जिसके होने से जब पानी हम पीते हैं तो हमारे शरीर को फ़ायदा होता है। और अगर कंसंट्रेशन 1.0 टू 1.5 ppm है तो आप जानिए कि वो हमारी जो ओरल कैविटी है और हमारे बोन्स फॉर्मेशन के लिए वो भी वो पानी अच्छा होता है, वो मिनरल्स का काम करता है और हमारे शरीर के लिए लाभकारी होता है। लेकिन अगर इसका कंसंट्रेशन इससे अधिक है तो ये हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाता है और तमाम जो है बोन्स डिफॉर्मेशन और रिकेट्स जैसी हड्डियों के कई समस्याएं जो है पैदा हो सकती हैं और ऐसा हो रहा है। तो ये डिपेंड करता है कि हमारे पानी के अंदर फ्लोराइड की कितनी मात्रा है। <clears throat> और मैं आपको बताना चाहता हूं कि लगभग 25 मिलियन लोग जो हैं हमारे देश में जो हैं फ्लोराइड की समस्या से जूझ रहे हैं। यानी जो पीने का पानी है उसके भीतर फ्लोराइड की मात्रा जो होनी चाहिए, जो प्रिस्क्राइब्ड है, उससे कहीं ज़्यादा अधिक है, जिसकी वजह से आप यूपी में, बिहार में या पंजाब में या महाराष्ट्र में, तमाम तेलंगाना में जाएं तो ऐसे तमाम आपको बहुत इलाके हैं। लगभग एक सौ बानवे हमारे 196 जो है सॉरी डिस्ट्रिक्ट्स हैं और 19 राज्यों के अंदर ये समस्या है फ्लोराइड की, पानी के अंदर हाई कंसंट्रेशन की। अब जो गरीब लोग हैं वो लोग आरओ का तो या फिल्टर्स का तो इस्तेमाल कर नहीं पाते, उनके पास पैसा नहीं होता है, तो वो लोग क्या करते हैं? तो मैं बताना चाहूँगा आपको कि एक नालगोंडा है जो तेलंगाना में, वहाँ पर लगभग 500 जो है गांव हमारे और 10 लाख लोग जो हैं हाई कंसंट्रेशन ऑफ फ्लोराइड से जूझ रहे हैं और इनके पानी के अंदर लगभग 0.4 ppm to 20 ppm जो है फ्लोराइड का कंसंट्रेशन पाया गया है, इतना अधिक कंसंट्रेशन। तो फिर मैं मुद्दे पर आता हूं। मैं जो बताना चाहता था कि जो गरीब लोग हैं वो क्या करते हैं। गरीब लोग तुलसी के पत्ते को, जैसा कि मैंने आपको ये प्रयोग करके दिखाया, तो जब हम तुलसी के पत्ते को पानी में डालते हैं तो तुलसी एक सौ सौ ग्राम जो है अगर हम पानी के अंदर 100 एम एल पानी में जो है हम 75 mg तुलसी के पत्र डाल दें तो पानी जो है डिकंटेमिनेटेड हो जाता है। तो तुलसी के अंदर वो एक बायो एब्जॉर्बेंट प्रॉपर्टीज़ हैं कि वो फ्लोराइसिस से फाइट कर सकती है तुलसी। तुलसी के अंदर वो प्रॉपर्टीज़ हैं। और यही वजह है जब हम जब हम पत्तों को उसमें पानी में डालते हैं तो उसका जो फ्लोराइड है उसके कंसंट्रेशन को वो ख़त्म कर देता है और इसीलिए खींचा चला जाता है। जो फ्लोराइड है उसका वो पत्तों को अपनी ओर खींचता है और पानी के डिकंटेमिनेशन को ख़त्म कर देता है। तो इस तरह से जो गांव में आज मुझे याद आता है जो हमारे साधु महात्मा थे या संत थे या जो ऋषि मुनि थे जो आयुर्वेद से जुड़े हुए, जैसे पाणिनि, पतंजलि, ये सब जो ऋषि मुनि, चरक ऋषि थे, इन सब के दौर से जो है ये चला आता है। हमारे हिंदू धर्म में जो चरणामृत है उसके अंदर तुलसी पत्र क्यों डाला जाता है, हमारे पीने के पानी में तुलसी पत्र क्यों डाला जाता है, आज हमें पता चला, ताकि उस तुलसी पत्र को डालने से उसके भीतर का जो फ्लोराइड है वो एक्सेसिव फ्लोराइड जो है वो समाप्त हो जाए और पानी जो है पीने योग्य बन जाए। तो गरीब लोग अक्सर गांव में या जहाँ पर ये सुविधा नहीं है ऐसा ही करते हैं। तो ये जो आज मैंने वीडियो बनाया है ये आप लोगों को सिर्फ ये बताने के लिए बनाया है कि आप किसी भी अंधविश्वास में नहीं पड़िएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। देखिए किस तरह से पत्ता जो है, पानी जो है पत्ते को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, खींच रहा है। तो इसके पीछे विज्ञान है। तो हमें विज्ञान का सम्मान करना चाहिए, प्रकृति का सम्मान करना चाहिए। और इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूं और फिर मुखातिब होऊंगा किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।